Namaskar Dosto, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आपका अपने YouTube channel Doctor Khari पर स्वागत करता हूं। आज की इस video में हम बात करेंगे homeopathy की एक दवाई के बारे में जिसका नाम है Kali Bromatum. Kali Brom भी हम इस दवाई को बोल सकते हैं। पोटेशियम ब्रोमाइड से ये दवाई बनाई जाती है। इस video में हम डिस्कस करेंगे कि ये दवाई किन रोगों और किन सिम्टम्स में पेशेंट को हम देते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। दोस्तों, इस दवाई का मेनली यूज़ माइंड सिम्टम्स में देखा जाता है, माइंड डिजीज़ में देखा जाता है, नर्वस सिस्टम की डिजीज़ में देखा जाता है, सेक्सुअल ऑर्गन्स में अगर कोई परेशानी आती है तो उसमें देखा जाता है, या फिर स्किन पर देखा जाता है। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके मेंटल सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। दोस्तों, ये दवाई ऐसे लोगों को सुटेबल रहती है जो बहुत नर्वस रहते हैं। पेशेंट को नर्वसनेस के साथ साथ और भी शिकायत हो सकती है, जैसे लॉस ऑफ मेमोरी की। पेशेंट बोलने से पहले भूल जाता है कि उसे क्या बोलना है। दोस्तों, पेशेंट बहुत ज़्यादा बेचैन होता है, वो एक जगह नहीं बैठ पाता है। पेशेंट के हमेशा जब भी वो बैठता है कहीं तो उसके हाथ पैर हिलते रहते हैं, कंस्टेंटली मूवमेंट पेशेंट के अंदर देखने को मिलती है। इवन कुछ लोगों में पेशेंट की चाल अगर देखी जाए तो वो सही से चल भी नहीं पाता है, पेशेंट का पैर सही से नहीं रखा जाता है, मूवमेंट अगर देखी जाए तो वो एबनॉर्मल होती है। पेशेंट हमेशा उदास ही देखने को मिलता है, पेशेंट के अंदर उत्साह की कमी होती है। पेशेंट हमेशा अपने आप को डिप्रेस्ड और एंक्सियस महसूस करता है। पेशेंट के अंदर मोरल डेफिशिएंसी देखने को मिलती है और जब पेशेंट रोना शुरू कर देता है तो वो आसानी से चुप नहीं होता है। पेशेंट को अनिद्रा की शिकायत भी होती है, वो किसी टेंशन की वजह से, स्ट्रेस की वजह से हो सकती है। तो ऐसी कंडीशन में इन शिकायतों में अगर पेशेंट को ये दवाई दी जाए तो इन सब में काफ़ी राहत मिलती है। मैंने आपको कुल मिलाकर बताया कि पेशेंट की याददाश्त कमज़ोर होती है, जब पेशेंट बोलने जाता है तो वो वर्ड ही भूल जाता है कि मैंने क्या बोलना है। और सिम्टम्स की बात करें तो पेशेंट बहुत बेचैन रहता है, पेशेंट को नींद नहीं आती है, पेशेंट चुपचाप नहीं बैठ पाता है, या तो उसके हाथों पैरों की मूवमेंट चलती रहती है या वो बोलता रहता है। अब इसके हेड के सिम्टम्स की बात करें तो ब्रेन फैक के साथ साथ यानी मानसिक थकावट के साथ साथ पेशेंट के माइंड में या हेड में नमनेस देखने को मिलती है, सुनपन देखने को मिलता है। पेशेंट को कई बार सर का दर्द इस कारण महसूस होता है। पेशेंट के सिर में वॉयलेंट हेडेक देखने को मिलता है, हैवीनेस देखने को मिलती है। ऐसी कंडीशन में पेशेंट को ये दवाई दी जाए तो उसमें काफ़ी राहत मिलती है। पेशेंट के अगर पेट के सिम्टम्स की बात करें तो पेशेंट जब भी खाना खाता है उसके बाद उसको प्यास लगती है और वोमिटिंग हो जाती है। ऐसी कंडीशन में भी ये दवाई दी जा सकती है। पेशेंट को पेट में ठंडापन महसूस होता है और जो छोटे बच्चे होते हैं उन्हें सुबह के टाइम पाँच बजे के आसपास उनको पेट में दर्द महसूस होता है। अगर पेशेंट को डायरिया हो तो उसके साथ साथ पेशेंट को प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, वाटरी ग्रीन डिस्चार्ज होता है और पेशेंट जब भी खाना खाता है तो उसके बाद वोमिटिंग पेशेंट के अंदर देखने को मिलती है। ऐसी कंडीशन में ये दवाई देने से इन सब दिक्कतों में काफ़ी राहत मिलती है। दोस्तों अब इसके नर्वस सिस्टम के सिम्टम्स की बात करें तो इस दवाई को ऐसे लोगों में दिया जाता है जो हकलाते हैं, बहुत स्लो डिफ़िकल्ट स्पीच उनकी देखने को मिलती है। यूजुअली एपिलेप्सी उन पेशेंट में देखने को मिलती है जिन लोगों को मेंसेस आने से पहले ऐसी शिकायत आ जाती है। ऐसे में ये दवाई देने से उनमें काफ़ी राहत मिलती है। इसके स्किन सिम्टम्स की बात करें तो ये दवाई एक्नी में बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। एक्नी अगर पेशेंट को पस्टुलर फॉर्म में फेस पर हो, चेस्ट पर हो तो ये दवाई देने से उसमें काफ़ी राहत मिलती है। एक्नी का कई बार ब्लूइश कलर देखने को मिलता है तो ऐसी कंडीशन में इसे असरदार कहा जा सकता है। तो इसके अलावा इस दवाई को हम पैरालिसिस में भी दे सकते हैं। अब इसके सेक्सुअल डिसऑर्डर के सिम्टम्स की बात करें तो मेल पेशेंट में इम्पोटेंसी में दवाई दी जाती है। एक्सेस सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के बाद अगर पेशेंट के अंदर शारीरिक कमजोरी आ जाती है, सेक्सुअल कमजोरी आ जाती है तो उसमें ये दवाई दी जाती है और इसके बाद काफ़ी राहत मिलती है पेशेंट को। दोस्तों फीमेल पेशेंट में ओवरीज में अगर सिस्ट हो गई हो, ट्यूमर हो गया हो तो उसमें ये दवाई देने से ये बीमारी ठीक होती है। दोस्तों अगर आपको इनमें से कोई भी शिकायत है तो आप Kali Brom को खुद से न खाएं, यानी एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें। homeopathy डॉक्टर की सलाह के बगैर इस दवाई को नहीं खाना चाहिए। हो सकता है आपको कुछ और दवाइयों की भी ज़रूरत पड़ सकती है, नहीं तो Kali Brom की आपको क्या पोटेंसी सूट आएगी और इसकी क्या डोज रहेगी वो डॉक्टर केस टेकिंग करने के बाद ही बता पाएंगे। इसलिए एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें, नहीं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। Thank you.